आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everybody, हम theme seven confrontation of cultures कर रहे हैं एंड ये यूनिट थ्री चेंजिंग ट्रेडिशंस का थर्ड पार्ट है। हमने लास्ट वीडियो में करेबियन एंड ब्राज़ीलियन कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ा था और हमें ये पता चला था कि ये जो कम्युनिटीज़ थी वो इतनी ऑर्गेनाइज नहीं थी, रादर प्रिमिटिव एंड रूरल थी। पर जो कम्युनिटीज़ CENTRAL AMERICA में थी वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज थी एंड इन सोसाइटीज़ के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। सो, जो पहली सोसाइटी जिसके बारे में हम पढ़ेंगे वो उन, उसका नाम था द एस्टेक्स। ट्वेल्थ सेंचुरी में एस्टेक्स नॉर्थ अमेरिका से सेंट्रल वैली ऑफ मेक्सिको में माइग्रेट हुए थे। मेक्सिको का नाम भी इसी ट्राइब के गॉड के ऊपर पड़ा है। उनके गॉड का नाम था मेक्सिटली। एंड एस्टेक्स ने अपने एम्पायर को एक्सपैंड करने के लिए डिफरेंट ट्राइब्स को एंड वेरियस ट्राइब्स को हराया या फिर डिफीट करा एंड उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए भी फोर्स करा। सो, जो एस्टेक सोसाइटी थी उसमें तीन टाइप्स के नोबल थे। सो, जो फर्स्ट टाइप ऑफ नोबल्स थे वो नोबल्स बाय बर्थ थे, मतलब उनके लास्ट जनरेशन भी नोबल थी एंड उनकी कमिंग जनरेशन भी नोबल्स होगी। एंड जो सेकंड टाइप ऑफ नोबल्स थे वो प्रीस्ट थे, मतलब जब कोई प्रीस्ट बन जाता था तब वो नोबल बन जाता था एंड नोबिलिटी में इंक्लूड हो जाता था। एंड जो थर्ड टाइप ऑफ नोबल्स थे वो अवॉर्डेड बाय रैंक थे, मतलब वो अपने खुद के काम से नोबल्स बने। जो हेरिडिटरी नोबिलिटी थी या फिर जो नोबल्स बाय बर्थ थे वो एक स्मॉल माइनॉरिटी थी, पर सारे इंपॉर्टेंट रोल्स एंड सारी सीनियर पोजीशंस गवर्नमेंट में, आर्मी में एंड प्रीस्टहुड में उनके पास ही थी। सो, जो ये नोबल्स थे वो अपने आप में ही एक सुप्रीम लीडर चूज़ करते थे जो तब तक रूल करता था जब तक वो मर नहीं जाता। सो, जो एस्टेक किंग था उन्हें जो एस्टेक के सोसाइटी के लोग थे वो किंग को एक representative of the sun on earth देखते थे। मतलब वो उन्हें ऐसे देखते थे कि एक सन का रिप्रेजेंटेटिव अर्थ पर आया है। जो एस्टेक सोसाइटी में वॉरियर्स, प्रीस्ट एंड नोबल्स थे वो सबसे ज़्यादा रिस्पेक्टेड ग्रुप्स थे, उनके पास सबसे ज़्यादा कंट्रोल और पावर थी। पर जो ट्रेडर्स थे वो भी बहुत सारी प्रिविलेजेस इंजॉय करते थे, मतलब उन्हें भी बहुत सारी प्रिविलेजेस मिलती थी एंड वो बहुत सा बारी गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स एंड स्पाइस की तरह भी सर्व करते थे। जो talented artisans, physicians and wise teachers होते थे वो भी बहुत एस्टेक सोसाइटी में उन्हें रिस्पेक्ट मिलती थी। मेक्सिको में एग्रीकल्चरल लैंड या फिर कल्टिवेबल लैंड बहुत ज़्यादा कम था, इसलिए जो एस्टेक्स थे उन्होंने लैंड रिक्लेमेशन की प्रैक्टिस यूज़ करी।
लैंड रिक्लेमेशन एक प्रैक्टिस होती है जिसमें लोग बंजर ज़मीन को या फिर वेस्टलैंड्स को एग्रीकल्चरल लैंड्स में कन्वर्ट करते हैं या फिर ऐसी, ऐसे लैंड में कन्वर्ट करते हैं जिसमें लोग रह पाए या फिर उन्हें हैबिटेट कर पाए। सो एस्टेक्स ने चिनम्पाज बनाए। चिनम्पाज आर्टिफिशियल आइलैंड्स होते हैं एंड उन्होंने ये चिनम्पाज या फिर आर्टिफिशियल आइलैंड्स लेक मैक्सिको में बनाए एंड उस इन आइलैंड्स के ऊपर उन्होंने लंबी लंबी घासों से या फिर रीड से मैट्स बनाए एंड उन्हें फिर मिट्टी और पौधों से कवर कर दिया। एंड फिर उन्होंने इन आर्टिफिशियल आइलैंड्स या फिर चिनम्पास के बीच किनाल्स बिल्ड करी या फिर किनाल्स कंस्ट्रक्ट करी। एंड 1325 में इन किनाल्स के ऊपर उन्होंने अपनी कैपिटल सिटी टेनोचटिटलान बिल्ड करी। एंड इस कैपिटल सिटी टेनोचटिटलियान की जो पैलेसेस एंड पिरामिड्स थे, वो लेक मैक्सिको के बीच से निकलते थे एंड बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक और ब्यूटीफुल लगते थे। सो, जो ये एस्टेक्स थे वो बहुत ज़्यादा वॉर में इंगेज होते थे या फिर वॉर में पार्ट लेते थे, इसलिए जो उनके बहुत सारे टेम्पल्स थे वो गॉड ऑफ वॉर को डेडिकेटेड थे एंड बहुत सारे टेम्पल्स सन को भी डेडिकेटेड थे। एंड इसीलिए वो किंग को रिप्रेजेंटेशन ऑफ द सन की तरह देखते थे। सो, ये जो एस्टेक एम्पायर था वो एक रूरल बेस पर था, मतलब वो गाँव जैसा था। एंड जो लोग थे वो बहुत सारे क्रॉप्स उगाते थे जैसे corn, beans, squash, pumpkins, manioc roots and potatoes and और भी बहुत सारे दूसरे क्रॉप्स। एंड जो ज़मीन थी वो कोई इंडिविजुअल ओन नहीं करता था, रैदर क्लैंस ओन करते थे या फिर ग्रुप्स ओन करते थे। एंड ये ग्रुप्स पब्लिक कंस्ट्रक्शन वर्क्स भी ऑर्गेनाइज करते थे, जैसे फॉर एग्जांपल रोड बिल्डिंग। हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि जो यूरोपियन सर्व्स थे वो नोबल्स या फिर लॉर्ड्स के लैंड कल्टीवेट करते थे एंड फिर उसके एक्सचेंज में उन्हें हार्वेस्ट मिलता था या फिर एक रहने की जगह मिलती थी। सो, जो एस्टेक एम्पायर के पेजेंट्स थे उनकी भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन थी, वो भी नोबिलिटी उन लैंड को कल्टीवेट करते थे जो नोबिलिटी ओन करती थी एंड इसके अगेंस्ट इसके एक्सचेंज में उन्हें हार्वेस्ट का थोड़ा सा हिस्सा मिलता था। एंड जो एस्टेक पेजेंट्स होते थे वो अपने बच्चों को कभी कभी स्लेव्स की तरह बेच देते थे, पर ये बस लिमिटेड पीरियड के लिए होता था, मतलब एक शॉर्ट पीरियड के लिए होता था। एंड जो स्लेव्स होते थे वो अपनी फ्रीडम को ईजिली ख़रीद सकते थे। एस्टेक एम्पायर में एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी एंड जो बच्चे थे वो स्कूल जाते थे एंड उनके जो पेरेंट्स थे वो मेक श्योर करते थे कि वो स्कूल जाएं एंड अपने को एजुकेट करें। सो एस्टेक एम्पायर में दो टाइप के स्कूल थे। जो फर्स्ट टाइप ऑफ स्कूल था उसे कैलमेकैक कहते थे। यहाँ पर नोबिलिटी के बच्चे जाते थे एंड यहाँ पर उन्हें मिलिट्री लीडर्स या फिर रिलीजियस लीडर्स बनने की ट्रेनिंग मिलती थी। और दूसरा स्कूल था टिपॉच कैली, जिसमें वो बच्चे जाते थे जो नोबिलिटी की फैमिली से बिलोंग नहीं करते थे एंड इधर वो history, myths, religion and ceremonial songs सीखते थे।
एंड जो एस्टेक एम्पायर में बॉयज़ एंड गर्ल्स थे, उन्हें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की ट्रेनिंग मिलती थी। सो, जो बॉयज़ थे उन्हें मिलिट्री ट्रेनिंग मिलती थी, उन्हें एग्रीकल्चर में ट्रेनिंग मिलती थी एंड ट्रेड में ट्रेनिंग मिलती थी। एंड जो गर्ल्स थी उन्हें डोमेस्टिक स्किल्स में ट्रेनिंग मिलती थी, मतलब गर्ल्स को घर के कामों की ट्रेनिंग मिलती थी। सिक्सटीन सेंचुरी की शुरुआत में एस्टेक एम्पायर में स्ट्रेन के या फिर तनाव के साइंस दिख रहे थे। एंड ये मेनली इसलिए था क्योंकि जो लोग अभी अभी कॉन्कर हुए थे या फिर जो जिन लोगों पर एस्टेक एस्टेक्स ने अभी अभी कब्ज़ा किया था, वो तरीके ढूंढ रहे थे या फिर अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढ रहे थे कि वो सेंट्रल कंट्रोल से कैसे छुटकारा पाएँ। अब हम नेक्स्ट एम्पायर के बारे में पढ़ेंगे एंड इस एम्पायर का नाम है Mayas. The Mayan culture developed remarkably between the 11th and the 14th century, but in the 16th century they had less po- political power than the Aztecs. So जो मायन कल्चर था वो 11th and 14th century के बीच बहुत अच्छे से डेवलप हुआ या फिर फ्लोरिश हुआ, पर जब सिक्सटीन सेंचुरी आया तब इनकी जो पॉलिटिकल पावर थी वो कम हो गई एंड सिक्सटीन सेंचुरी में उनकी पॉलिटिकल पावर एस्टेक एम्पायर से कम थी। एस्टेक एम्पायर के बारे में हमने लास्ट टॉपिक में पढ़ा था। Corn cultivation was central to their culture. So जो कल्टिवेशन ऑफ कॉर्न था वो मायन कल्चर का सेंट्रल या फिर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट था। एंड uh, ये जो मायास थे वो वो जो सारी रिलीजियस सेरेमनीज सेलिब्रेट करते थे वो कॉर्न के हार्वेस्टिंग, ग्रोइंग या प्लांटिंग के अराउंड सेंटर्ड थी। Efficient agricultural production generated surplus, which helped the ruling class, priests and chiefs to invest in architecture and mathematics. So जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन था मायन एम्पायर में वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट था या फिर बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव था। एंड इससे जो आउटपुट आता था या फिर जो प्रॉफिट आता था उस उस प्रॉफिट से जो रूलिंग क्लास थी, जो प्रीस्ट थे एंड जो चीफ्स थे वो आर्किटेक्चर, मैथमेटिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी में इन्वेस्ट करते थे। इससे हमें ये पता चलता है कि जो आर्किटेक्चर था एंड एंड एजुकेशन थी वो मायन कल्चर की बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट थी। The Mayas devised a pictographic form of writing, मतलब जो मायास थे उन्होंने एक राइटिंग डेवलप करी थी और ये राइटिंग पिक्टोग्राफिक फॉर्म में थी, मतलब पिक्चर्स एंड सिंबल्स के फॉर्म में थी। ये जो आपको पिक्चर दिख रही है ये उनकी राइटिंग थी, पर इस राइटिंग को हिस्टोरियंस अभी पार्शली या फिर पार्ट्स में ही समझ पाए हैं। अब हम नेक्स्ट कम्युनिटी या फिर नेक्स्ट एम्पायर के बारे में पढ़ेंगे एंड ये एम्पायर इनकास का था। ये SOUTH AMERICA में सबसे बड़ी इंडिजिनियस सिविलाइजेशन थी एंड इनकास को क्वेचुआस भी कहते थे। इनकास की स्टोरी ट्वेल्थ सेंचुरी में स्टार्ट हुई जब मैंको कपैक जो फर्स्ट इनका था उसने अपनी कैपिटल इस्टेब्लिश करी कुस्को में, पर एक्सपेंशन स्टार्ट हुआ नाइन्थ इनका के अंडर।
इनका एम्पायर की मैक्सिमम एक्सटेंट या फिर सबसे ज़्यादा जितना इनका एम्पायर फैला हुआ था वो थर्टी थाउज़ेंड माइल्स थी एंड वो इक्वाडोर टू चिली के बीच थी। अब हम इनका एम्पायर के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। सो, जो इनका एम्पायर था वो बहुत ज़्यादा सेंट्रलाइज था एंड जो किंग था इनका एम्पायर का वो सबसे ऊँची अथॉरिटी में था। अब हम इनका एम्पायर के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। सो, जो इनका एम्पायर था वो बहुत ज़्यादा सेंट्रलाइज था एंड जो इनका एम्पायर का किंग था वो सबसे ऊँची अथॉरिटी में था। एंड मतलब वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट था एंड उसके पास सबसे ज़्यादा पावर एंड कंट्रोल था। एंड जो सारे न्यू ट्राइब्स होते थे जिस पे इनका इनका कब्ज़ा करते थे वो ईज़िली इन, इन इस एम्पायर में अब्जॉर्ब हो जाती थी या फिर मिल जाती थी। एंड इस एम्पायर में सारे सब्जेक्ट मतलब सारे लोगों को क्वेचुआ बोलनी होती थी जो कोर्ट की लैंग्वेज थी। सो जो इनका एम्पायर में हर एक ट्राइब था वो एक काउंसिल ऑफ़ एल्डर्स लीड करते थे या रूल करते थे पर ये जो सारे डिफरेंट ट्राइब्स होते थे वो रू, रूलर से रॉयल रॉयल थे क्योंकि जो रूलर था या फिर जो किंग था वो हाईएस्ट सोर्स ऑफ़ अथॉरिटी था जैसे हमने पहले पढ़ा था। जब लोकल रूलर्स इंकास के साथ मिलिट्रीली कॉरपोरेट करते थे तो उन्हें जो किंग था वो इनाम देता था। सो, जो इनका एम्पायर था वो एस्टेक एम्पायर जैसा जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा था वो एक संघ के जैसा था जिसमें इनकास कंट्रोल में थे। सो, इनका एम्पायर में जितने लोग रहते थे उनके प्रिसाइज फिगर्स हिस्टोरियंस के पास नहीं है पर ऐसा माना जाता है कि इस एम्पायर में मिलियन एक मिलियन से ज़्यादा लोग थे। जो ये इनकास थे वो बहुत ज़्यादा मैग्निफिसेंट या फिर बहुत ज़्यादा बढ़िया बिल्डर्स भी थे। उन्होंने माउंटेन्स के बीच रोड बनाई थी इक्वाडोर एंड चिली तक। एंड उनकी जो फोर्ट्स थे वो स्टोन से स्टोन स्लैब से बने हुए थे। एंड वो इतने अच्छे से उन्हें उन्होंने काटे थे कि उसमें मोटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती थी। जब कोई रॉकफॉल होता था तब ये Incas labour intensive technology use करते थे स्टो इन पत्थरों को कार्व करने के लिए एंड मूव करने के लिए। लेबर इंटेंसिव मतलब वो होता है जिसमें बहुत सारे लेबरर्स या फिर वर्कर्स की ज़रूरत होती है। जो मेसन्स थे या फिर जो राजमिस्त्री थे वो फ्लेकिंग का यूज़ करते थे जो बहुत ज़्यादा सिंपल एंड इफ़ेक्टिव टेक्निक थी या फिर मेथड था ब्लॉक्स को शेप करने के लिए।
सो, जो ये बहुत सारे पत्थर इनका एम्पायर में यूज़ होते थे उनका वज़न 100 मेट्रिक टोन से भी ज़्यादा होता था एंड उस टाइम पर कोई ट्रांसपोर्ट भी अवेलेबल नहीं था जिससे इन भारी पत्थरों को इधर उधर ट्रांसपोर्ट कर सकें। इससे हमें ये पता चलता है कि वर्कर्स या फिर लेबरर्स बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज थे एंड बहुत ज़्यादा अच्छे से मैनेज थे। एंड ये सब बस एक CENTRAL एम्पायर में हो सकता है। सो, जो इनका सिविलाइजेशन थी उसका मेन बेसिस एग्रीकल्चर था मतलब सोसाइटी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थी। पर जो इनका सिविलाइजेशन में ज़मीन थी या फिर सॉइल था वो इतना फर्टाइल नहीं था। तो इन इनफर्टाइल सॉइल कंडीशंस से डील करने के लिए उन्होंने हिल्स पर टेरेस फ़ार्मिंग शुरू करी एंड उन्होंने ड्रेनेज एंड इरिगेशन भी डेवलप करा। एंड रिसेंटली ये भी पता चला है कि फिफ्टीन सेंचुरी में मतलब फिफ्टीन हंड्रेड में जो एंडियन हाईलैंड्स में जहाँ पर ये इनका सिविलाइजेशन के लोग रहते थे, वहाँ पर जो कल्टीवेशन होता था या फिर खेती बाड़ी होती थी, वो ज़्यादा डेवलप्ड थी अभी से। जो इनकास थे वो कॉर्न एंड पोटैटोज़ को उगाते थे एंड लामास को रेयर करते थे फ़ूड एंड लेबर के लिए। सो, जो इनका सिविलाइजेशन में वीविंग एंड पॉटरी होती थी वो बहुत ज़्यादा ऊँची क्वालिटी की थी पर इनकाज ने कोई लिखने का सिस्टम डेवलप नहीं करा था पर उन्होंने एक काउंटिंग सिस्टम डेवलप किया था जिसे क्विपू कहते थे। ये क्विपू कॉर्ड्स होते थे जिसमें गांठें बंधी होती थी एंड ये एक स्पेसिफिक मैथमेटिकल यूनिट को इंडिकेट करती थी। कोई कोई स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि ये जो इनकास थे वो इन धागों में एक कोड को बुनते थे। जो इनका एम्पायर का ऑर्गेनाइजेशन था वो एक पिरामिड जैसा था एंड इस पिरामिड के टॉप पर इनका चीफ थे। एंड if इनका चीफ कैप्चर हो गए तो सारे जो चेन ऑफ कमांड थे एम्पायर के वो ख़त्म हो जाएँगे या फिर फॉल अपार्ट हो जाएँगे। एंड यही हुआ जब स्पेन स्पेन ने उनके एम्पायर को इन्वेड करा। सो, जब स्पेन ने इनका एम्पायर को इन्वेड करा या फिर उस पर कब्ज़ा करा तो उन्हें उन्हें इनका चीफ को कैप्चर करा। इसकी वजह से जो सारा एम्पायर था वो वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। सो, जो इनकाज एंड एस्टेक्स के कल्चर थे उनमें बहुत सारे फीचर्स थे जो कॉमन थे या फिर सिमिलर थे पर ये सारे फीचर्स बहुत डिफरेंट थे यूरोपियन कल्चर से। सोसाइटी हायरार्किकल थी मतलब रैंक्ड बेस थी पर ऐसे कोई थोड़े इंडिविजुअल्स के पास ज़मीन की प्राइवेट ओनरशिप नहीं थी जैसे यूरोप में होता था।
एंड प्रीस्ट एंड शमन्स को एक एग्जॉल्टेड स्टेटस मतलब एक हाई स्टेटस दिया हुआ था। एंड बड़े बड़े टेम्पल्स भी कंस्ट्रक्ट होते थे या बिल्ड होते थे जिसमें गोल्ड भी यूज़ होता था। पर उन्होंने गोल्ड को एंड सिल्वर को कोई ऐसी ऐसी वैल्यू अटैच नहीं करी थी जैसे यूरोपियंस ने करी थी। मैं इस वीडियो को इधर ही एंड कर रही हूँ। हमने इस वीडियो में तीन इंडिजेनियस कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ा या तीन इंडिजेनियस स्टेट सिस्टम्स के बारे में पढ़ा जो सदर्न एंड CENTRAL AMERICA में थे। एंड ये कम्युनिटीज़ थी या फिर ये एम्पायर्स थे एस्टेक्स, मायाज एंड इनकाज। अगले वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।